हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम कवर करेंगे ओमरोज पोएम, जिसको लिखा है डेरेक वॉलकॉट ने। तो अगर हम डेरेक वॉलकॉट की बात करें तो ये साउथ अफ्रीका से बिलोंग करते थे और ये जो पोइट्री थी साउथ अफ्रीका के या कैरिबियन रीजन की, इन्हीं पोइट्रीज़ को कैरिबियन पोइट्री के नाम से जानते हैं और कैरिबियन पोइट्री को ही वेस्ट इंडीज़ पोइट्री के नाम से भी जानते हैं। कैरिबियन टाइम पे दो जो सबसे ज़्यादा फेमस पोइट रहे हैं वो हैं डेरेक वॉलकॉट और एडवर्ड एडवर्ड ब्राथवेट। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डेरेक वॉलकॉट की एक फेमस पोएम अमरोज़ के बारे में। ये एक एपिक पोएम है। एपिक पोएम मतलब जिसमें एक स्टोरी नरेट होती है पोएम के थ्रू। इनकी कुछ अचीवमेंट्स की बात करते हैं। 1992 में इन्हें नोबेल प्राइज़ लिटरेचर के लिए मिल चुका है और 2011 में इन्हें टी एस इलियट प्राइज़ भी मिल चुका है। इन्हें नोबेल अवार्ड भी मिल चुके हैं। सो, जब इनका लिटरेरी वर्क स्टार्ट हुआ तो सबसे पहले इन्होंने at the age of 14 इन्होंने एक फ़ेमस पोएम लिखी थी जिसका नाम था अ मल्टोनिक, और ये न्यूज़पेपर सेंट लूसिया में पब्लिश हुई थी। ये न्यूज़पेपर का नाम है। बात करते हैं इस टाइम पे तो इसका जो पोएम का पॉइंट ऑफ व्यू है वो first person narrative point of view है और जो टेलिंग स्टाइल है वो होमर से फैसिनेट होके इन्होंने ये वर्क लिखा है या फिर उन्हीं के लहजे में लिखा है, उन्हीं के राइटिंग स्किल को देखकर लिखा है। होमर को ग्रीक में ओमरोज ही बोलते हैं, तो आप इस बात से पता लगा सकते हैं कि होमर से किस तरह से इन्फ्लुएंस थे डेरेक वॉलकॉट। इससे पहले कि स्टोरी स्टार्ट होती है ये पोएम, छोटी सी बात करते हैं वॉलकॉट की। तो वॉलकॉट एक बार अपने चाइल्डहुड अपने होम पे जाते हैं जहाँ पे वो अपने फादर के घोस्ट से मिलते हैं, मतलब भूत से मिलते हैं। ऐसा रियलिटी में होता नहीं। वो दोनों यहाँ पे डिस्कस करते हैं और अपने प्रीवियस को जो उनका पास्ट था उसको डिस्कस करते हैं दोनों, और जो उनके फादर हैं वो बोलते हैं कि अपने पास्ट के बारे में लिखो, अपने लोगों के बारे में लिखो और अपने आइलैंड के बारे में लिखो। उसके बाद इन्होंने ये वर्क लिखा है ओमेरोज। ये एटीन सेंचुरी का एक फेमस वर्क रहा है और इसकी जो सेटिंग है वो सेंट लूसिया में ही रखी गई है। इसके कुछ फेमस करेक्टर्स की अगर हम बात करें तो है Philoctete, Achilles, Hector, Helen, Major Dennis, Plunket, Maud और मा किलमैन। ये इसके कुछ इंपॉर्टेंट करेक्टर्स हैं। अब स्टार्ट करते हैं स्टोरी को। अब स्टोरी क्यों बोला गया है, क्योंकि ये जो पोएम है वो एक एपिक पोएम है, तो कहीं ना कहीं इसमें पूरी एक स्टोरी नरेट होगी। तो जो फिलोक्टेट है वो एक फिशरमैन है, लेकिन अभी वो प्रेजेंट टाइम पे हैंडीकैप है और वो काम नहीं कर पाता, कोई भी काम, ना तो खेती करने का या फिर दूसरे काम, अपना फिशिंग का काम भी वो ठीक से नहीं कर पाता। अपनी डिसेबिलिटी से परेशान होकर, अब कहीं ना कहीं जब वो हैंडीकैप हो गया तो उसके अंदर डिसेबिलिटी तो आ ही गई है, उससे परेशान होके वो एक कैफ़े में जाता है जिस कैफ़े का नाम होता है नो पेन कैफ़े। यहाँ जाके उसे थोड़ा सा रिलीफ मिलता है और वो आते टाइम कुछ मेडिसिन्स भी लाता है। ये जो उसका दर्द है जो उसके पैरों में होता है ये उसे अपने पूर्वजों की दास्ता की याद दिलाता है। यहाँ पे कहीं ना कहीं जब अफ्रीका में ओवररूल कर लिया था ब्रिटिशर्स ने, उस टाइम पे जो सिचुएशन थी, जो दर्द था, जो पेन था, चाहे वो फिज़िकल हो या मेंटल हो, उसको प्रेजेंट करता है। एक दिन जो इसका करेक्टर है जिसके बारे में हमने डिस्कस किया, माँ किलमैन, ये घूम रहा होता है और एक चींटियों की लाइन का पीछा करते हुए एक जंगल में पहुँच जाता है, जहाँ पे इसे एक पौधा मिलता है और वो पौधा लाके वो फिलोक्टेट को देता है और फिलोक्टेट का जो घाव होता है, जो पौधे की मेडिसिन से थोड़ा बहुत ठीक होने लग जाता है, हील होने लग जाता है, मतलब ठीक होने लग जाता है। अब यहाँ पे जो दूसरा करेक्टर आता है, हेक्टर और अकिल। हेक्टर और अकिल दोनों क्या हैं, मछुआरे हैं और बहुत अच्छे फ्रेंड्स भी हैं। ये दोनों एक ही लड़की से प्यार करते हैं और उस लड़की का नाम है हेलन। अब यहाँ पे, पे जो Derek Walcott हैं वो प्रेजेंट कर रहे हैं कि जो हेलन है उसकी वजह से ही हेक्टर और अकिल के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग बढ़ती जाती है और दोनों एक दूसरे के लिए लड़ाई झगड़ा शुरू कर देते हैं, एक दूसरे से लड़ाई झगड़ा शुरू कर देते हैं। अब अगर हम हेलन की क्वालिटीज़ की बात करें तो she is very beautiful और उसके फेमिनिन जो फीचर्स हैं वो बहुत अच्छे हैं, वो इतनी खूबसूरत है जैसे कि जो हेलन थी जिसकी वजह से जो ट्रोजन वॉर हुआ था वो हुआ था, उसी तरह से ये खूबसूरत है। अब यहाँ पे जो हेलन है, अगर हम उसकी वर्किंग कंडीशन की बात करें तो उसने कई तरह के काम किए हैं, जैसे कि वो ज़्यादा एजुकेटेड नहीं है तो उसने वेट्रेस का काम किया है, लेकिन वहाँ से उसे फायर आउट कर दिया जाता है, निकाल दिया जाता है। उसकी रीज़न ये होता है क्योंकि उसका बिहेवियर जो है वो ऑनर को पसंद नहीं आता और हेलन को वहाँ पे आने वाले लोगों का बिहेवियर, मैन का बिहेवियर पसंद नहीं आता। इसके बाद जो हेलन है वो मेड का काम भी करती है मेजर डेनिस प्लंकेट के घर पे, लेकिन यहाँ पे भी वो ज़्यादा दिन तक नहीं रह पाती क्योंकि उनकी वाइफ के कपड़े एक बार वो पहन लेती है चुरा कर, जिसकी वजह से उसे फिर से काम से निकाल दिया जाता है। जो करेक्टर मॉड है वो वाइफ है मेजर डेनिस की, तो जो मॉड है उनका इतना ही रोल होता है। और अब बात करते हैं कि ये जो मेजर डेनिस हैं इनके साथ हुआ क्या था जो ये घर पे इस तरह से रहते हैं। तो जब सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था तो इनको चोट लग गई थी, जिसकी वजह से इनको घर पे ही रहना पड़ रहा था। यहाँ पे कहीं ना कहीं पॉइंट जो है वो प्रेजेंट करते हैं कि जो वर्ल्ड वॉर हुए थे या जो युद्ध हुए थे उससे कितना नुकसान हुआ था आम लोगों का भी। इनका कोई भी वारिस नहीं था, कोई भी इनकी प्रॉपर्टी में जो इनकी प्रॉपर्टी को आगे ले जाए या फिर इनके घर पे रहे, इनका कोई भी वारिस नहीं था, जिसकी वजह से इन्होंने अपने एक डेड 19 ईयर ओल्ड एंसेस्टर को अडॉप्ट कर लिया था। यहाँ पे कोई अडॉप्ट नहीं कर सकता, आप जानते हैं कि कोई किसी मरे हुए इंसान को अडॉप्ट नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी एक होता है ना कि उस इंसान का कोई तो होना चाहिए कहने के लिए, तो इसलिए उन्होंने कर लिया। और कहीं ना कहीं यहाँ पे इस चीज़ को भी प्रेजेंट किया गया है Derek Walcott Derek Walcott के द्वारा कि जो युद्ध हुआ था उसमें इतने लोग मारे गए थे कि किसी के घर में लोग भी नहीं बचे थे। तो जैसे कि यहाँ पे बोला गया कि जो मेजर डेनिस है उनके घर पे उनका कोई बच्चा नहीं था और उनकी फैमिली में भी कोई मेंबर नहीं बचा होगा, इसीलिए उन्होंने डेड एंसेस्टर को अडॉप्ट किया।
उसके बाद कहानी में आगे होती है कि जो मॉड है, जो वाइफ है मेजर डेनिस की, उसकी डेथ हो जाती है कैंसर की वजह से। अब कहानी शिफ्ट हो जाती है हेक्टर, अकिल और हेलन के ऊपर। ये जो स्टोरी स्टार्ट होती है अब यहाँ पे as as I told you earlier कि जो हेलन है वो इन दोनों का क्रश है, या फिर कह सकते हैं यहाँ पे एक लव ट्रायंगल दिखाई देता है। एक दिन अकिल और हेलन के बीच लड़ाई हो जाती है, एक वॉयलेंस वाली फ़ाइट हो जाती है, मारपीट वाली फ़ाइट हो जाती है मार्केट के अंदर। और इसी बीच फाइट होती है हेलन और अकिल के बीच, जो हेक्टर है वो आता है और हेलन को वहाँ से ले जाता है। अब जो हेलन है वो पैशनेट है हेक्टर के लिए, क्योंकि उसकी लड़ाई हो चुकी है अकिल से, तो वो कहीं ना कहीं हेक्टर के साथ रहना चाहती है, वो उसके साथ चली जाती है। अब जो अकिल है वो बहुत अकेला फील करता है, अलोन फील करता है, क्योंकि अब वो अकेला रह चुका है। उसका फ्रेंड जो कि उससे लड़ाई झगड़ा करके जा चुका है और हेलन जो जिससे वो प्यार करता था वो उसके साथ जा चुकी है। तो अब वो चाहता है कि वो एक अमीर आदमी बने और पैसा कमाने के लिए वो बाहर निकल पड़ता है। कहीं ना कहीं यहाँ पे वो ख़जाना ढूँढने लग जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि पुराने टाइम पे लोग ज़मीन के अंदर ख़जाना छुपाते थे, तो इसी तरह से यहाँ पे भी ये घूम घूम कर जंगलों में ख़जाना ढूंढना शुरू कर देता है। लेकिन डिहाइड्रेशन की वजह से उसे हेल्यूसिनेशन होता है और वो ज़मीन पर गिर जाता है। गिरने के बाद वो आगे बताते हैं पोएम में कि वो अपने पास्ट को याद करता है, अपने पूर्वजों से रिलेटेड बात करता है, देखता है कि वो फ़िश जो मछली है वो पकड़ने का काम शुरू कर दिया है उसने। उसने अपनी लैंग्वेज सुनी जो कि अफ्रीका की लैंग्वेज थी। सी यहाँ पे Derek Walcott बता रहे हैं कि जब इंसान कितना भी उसके ऊपर ओवररूल कर दिया जाए, पर कभी ना कभी वो अपने पूर्वजों को या अपनी लैंग्वेज को, अपने कल्चर को याद करता है, अपने कार्निवल्स को याद करता है। तो यहाँ पे जो अकिल है वो फेंट होने के बाद उसे ऐसा लगता है कि जो वो मछली पकड़ने के काम में बिज़ी हो गया है, वो अपनी लैंग्वेज को सुनता है कि वो ऐसी कम्युनिटी में रह रहा है जहाँ पे लोग उसी की लैंग्वेज बोलते हैं जो उसके एंसेस्टर्स बोलते थे, जो उसके पूर्वज बोलते थे। वो अपने कल्चर को याद कर रहा है कि कैसे लोग कल्चर कल्चर एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं और जो अकिल है वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। उसके बाद स्टोरी आगे बढ़ती है और जो हेलन है उसे कुछ टाइम बाद रियलाइज़ होता है और वो अकिल के पास वापस आ जाती है और इसी तरह से ये जो स्टोरी है, ये जो एक एपिक पोएम है वो ख़त्म होती है। सो, इसके इस पोएम के अंदर जो Derek Walcott हैं इस एपिक पोएम के थ्रू वो शो करना चाहते हैं अफ्रीकन लोगों का कल्चर था, जो उनकी लैंग्वेज थी जो वो खो चुके थे, उसको प्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे पेन को भी शो किया गया है कि जिस तरह से वो उसके पैरों का जो दर्द है जो फिलोक्टेट के पैरों का दर्द है वो उसे अपने दासता की याद दिलाता है, मतलब कि जब वो दास थे या फिर जो उनके एंसेस्टर दास थे या अभी अगर उनके ऊपर कोई ओवर रूल कर लेता है तो किस तरह से वो मेंटल और फिजिकल पेन से गुजरते हैं। यहाँ पे जो मेजर डेनिस को दिखाया गया है, दिखाते हैं कि किस तरह से वर्ल्ड वॉर में चोट लगने की वजह से ही वो घर पे बैठे हैं क्योंकि वो काम करने के लायक नहीं बचे हैं। जो उनका करेक्टर है वो यही शो करता है। उनका कोई भी बच्चा नहीं है और उन्होंने एक डेड एंसिस्टर को अडॉप्ट किया है। ये प्रेजेंट करता है कि जो वर्ल्ड वॉर हुआ था या जो युद्ध हुए थे उनमें बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारी फैमिलीज़ ने अपने अपने लव वंस को खो दिया था, जिसकी वजह से उनकी फैमिली में लोग ही नहीं बचेंगे। सो, ये यहीं पे ख़त्म होती है poetry. If you like the poetry, like, share and subscribe us. Thank you.